Hello, good evening everyone. मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा ENGLISH SUTRAA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? I hope कि बढ़िया ही होंगे। अरे एक बात बताइए, आप लोगों ने पढ़ना लिखना क्यों छोड़ दिया है? अब तो आप लोग पढ़ते लिखते ही नहीं है। पहले जब एग्ज़ाम का जब फॉर्म भरे गए थे तब ये था यार पता नहीं ये तो जल्दी हो जाएगा तो हम पढ़ के क्या करें, अब पता नहीं कब होगा तो पढ़ के क्या करें। ये तो गलत बात है भाई, पढ़ना तो ज़रूर चाहिए आप लोगों को। और मैं आप लोगों के ये कहूँगी जो लगातार जो है वो अपना प्रैक्टिस में रहते हैं वही लोग जो हैं कुछ कर पाते हैं, तो भाई प्लीज़ ध्यान दीजिए, पढ़ लीजिए। और इसी के साथ हम लोग जो है अपना वोकैब सेशन बस अभी ख़त्म ही होने वाला है वोकैब सेशन। और उसके बाद जो एक और सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए स्टार्ट करूँगी ग्रामर या लिटरेचर में से किसी एक की, तो मैं सिक्का उछाल कर टॉस करूँगी कि कौन से कौन सी सीरीज़ स्टार्ट करूँ, ग्रामर की स्टार्ट करूँ, लिटरेचर की स्टार्ट करूँ, करूँ तो कौन सी करूँ जिसमें आप लोगों को बहुत अच्छा सा लगे, इंटरेस्ट आए, ऐसा कुछ स्टार्ट करूँ। तो चलिए, ये हमारा UP TGT PG UP TGT का नया बैच स्टार्ट हुआ है फ्रॉम थर्ड ऑफ अक्टूबर। तो those who are interested in taking live classes वो हमारे नंबर पर seven eight nine five nine three seven double three eight पर कॉल करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, या ऐप डाउनलोड कर लें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, उससे सारी जानकारी अपने आप ही मिल जाएगी। ये हमारा वीडियो बैच है जिसमें वीडियो लेक्चर्स हैं, हैं लाइव क्लास के ही मगर वीडियो लेक्चर्स हैं, ग्रामर लिटरेचर दोनों के, स्टडी मटेरियल इसमें भी मिलता है और आपको बुक फॉर्म में घर पर आपके आता है, लेकिन बैच के साथ। चलिए, अब मैंने आप लोगों को पिछली बार जो पढ़ाए थे उससे आगे का करवाना है और आज का है दैट्स अल्जिया, अल्गिया, अल्जिया पेन, दर्द है ना, बहुत दर्द है यार जिंदगी में, बहुत दर्द है। एनाल्जेसिक, तो ये एनाल्जेसिक है एनोडाइन, एक ऐसी चीज जिससे पेन किलर, जो दर्द को नाश करे उसे एनोडाइन, पेन किलर, एनाल्जेसिक कहते हैं, दर्द का नाश करने वाली, that is anodyne या पेन किलर। न्यूरोलजिया, न्यूरोलजिया का मतलब होता है स्पेस्मोडिक, यार जब बहुत तेज दर्द होता है, नर्व में जकड़न होती है, नर्व पेन होता है, उसे न्यूरोलजिया कहा जाता है। न्यूरोलजिया, न्यूरॉन्स, न्यूरो यानी कि नर्व से संबंधित, algia means pain, neuralgia means होता है नर्व्स के पेन को न्यूरोलजिया कहा जाता है। स्पेस्मोडिक यानी कि बिल्कुल ऐसे ऐंठन सी जो होती है उसे कहा जाता है। नॉस्टैल्जिया, नॉस्टैल्जिया आप ऐसे समझिए, नॉस्टैल्जिया मतलब पिछली चीज़ों को, पुरानी चीज़ों को याद करके दर्द सा होना, मीठा मीठा सा दर्द होना। और जो है नॉस्टैल्जिया का मतलब होता है व्हेन यू फील समथिंग, जब आप अपने कुछ चीज़ों को याद करते हैं, पुरानी चीज़ों को याद करते हैं, तो that at that time how you feel is known, is that feeling is known as nostalgic feeling. तो नॉस्टैल्जिया जैसे कभी आ, अगर नॉस्टैल्जिया अगर आप है, longing for something in past, simple सी अगर याद करिए, अगर जो है आप बचपन में कोई काम करते थे और अब नहीं करते, तो अब कभी आपको वो चीज़ दिख जाती है तो आप उस नॉस्टैल्जिक फीलिंग्स जो आती हैं उन्हें नॉस्टैल्जिया कहते हैं। जैसे बचपन में कहीं भी खड़े होकर गोलगप्पे खा लिया करते थे, अब भी खा लेते हैं वैसे तो, लेकिन तब इतना हाइजीन का और उसका ख्याल नहीं रखते थे। या जब अपने भाई बहनों के साथ बैठ मिलकर बैठते हैं और अपने पुराने दिनों को याद करते हैं तो वो फीलिंग को क्या कहा जाता है, नॉस्टैल्जिया। तो ये देखिए, analgesic, anodyne, pain killer, neuralgia, acute spasmodic pain along nerves, nerves में बहुत ज़्यादा दर्द, nostalgia, longing for something past, किसी पास्ट की चीज को याद करना। नॉस्टोस का मतलब ही होता है, ये जो रूट है इसका मतलब था रिटर्न टू होम। कैकोफोनी, देखो फोन मीन्स होता है, फोनो मीन्स होता है साउंड, फोन का मतलब होता है साउंड। हेलो कौन बोल ले, हम बोल ली। फोन मीन्स होता है साउंड। कैको, कैको का मतलब होता है कर्कश, फोन मीन्स साउंड, कर्कश आवाज को बोलते हैं कैकोफोनी। ढोल में वो जो है बहुत तेज, बहुत तेज म्यूजिक बज रहा हो, चाहे कितना ही अच्छा म्यूजिक क्यों ना हो, लेकिन अगर बहुत तेज होता है तो वो कैकोफोनी हो जाता है। बहुत तेज म्यूजिक के साथ ट्रैफिक की चींची पौ पौ की आवाज आ रही है, that is cacophony. Telephone, tele मतलब दूर, फोन मीन्स साउंड, दूर से जो साउंड आता है that's telephone. Euphony, you means अच्छा और फनी मीन्स होता है साउंड, प्लेजेंट साउंड को यूफनी कहते हैं और हार्श साउंड को कैकोफनी कहते हैं। Phonograph, record player, phonograph record player को कहा जाता है। सेक्सोफोन ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। जाइलोफोन ये भी एक परकशनिस्ट, तालवादक होते हैं। परकशनिस्ट का मतलब होता है तालवादक, एक परकशनिस्ट का इंस्ट्रूमेंट होता है उस जाइलोफोन, ये भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। इसके अलावा फोनेटिक्स, फोनेटिक्स का होता है कि the study of sound, how human beings perceive sound, that is phonetics. तो ह्यूमन बीइंग साउंड को किस तरीके से समझते हैं उसकी स्टडी को फोनेटिक्स कहा जाता है। Now the next one is voracious. Voracious का मतलब होता है ये भी खाऊं ये भी खाऊं, टू डिवाउर, खाऊं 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 खाऊं, है ना। जैसे आप लोगों ने कुछ लोग, अभी ये बताती हूँ, देखिए सबसे पहला है कार्निवोरस। कार्निवोरस का मतलब होता है जो मांसभक्षी होता है, कार्निवोरस दैट इज मांसभक्षी, फीडिंग ओनली ऑन एनिमल्स, जो मांसभक्षी होता है दैट्स कार्निवोरस. हर्ब्स मतलब होता है घास पत्ती, तो फीडिंग ओनली ऑन प्लांट्स, जो फिर सिर्फ प्लांट्स को खपे जो है वो हरी चीजों पे हरी पत्तियां खाता है, दैट इज हर्बीवोरस. ओमनीवोरस, कुछ भी जो खाता है दैट्स ओमनीवोरस. अब एक आता है वोरेशियस। वोरेशियस का मतलब होता है, आप लोगों ने कभी शादी वगैरह में ऐसे लोग देखे हैं जिनकी प्लेट जो होती है वो प्लेट यहाँ पे होती है, खाना यहाँ तक भरा होता है, उसके बाद खाकर ये बोलते हैं हमने तो कुछ खाया ही नहीं, कोई मजा नहीं आया, शादी में इंतजाम बढ़िया नहीं था भाई। तो ये जो होते हैं ना भाई, यहाँ भी ग्लटन्स जो होते हैं वो जो वोरेशियस, डिवाउर, तो वोरेशियस वैसे एक ये जो वर्ड है टू डिवाउर एडेशियस, रेपेशियस, रेवेनस, ये सब का मतलब होता है भुक्कड़ों की तरह, चाहे वो किसी भी चीज में हो, भुक्कड़ों की तरह खाना खाना हो, भुक या जो है बहुत ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा जो है वो किसी भी चीज का जो लालच होता है, दैट्स वोरेशियस। वोरेशियस रीडर्स भी होते हैं जो इतनी किताब पढ़ने के शौकीन होते हैं बहुत ज्यादा। क्लेंडेस्टीन, क्लेंडेस्टीन का मतलब होता है सीक्रेसी और कंसीलमेंट, छिपा हुआ। क्लेंडेस्टीन डील, छिपी हुई डील। क्लेंडेस्टीन क्लॉज, छिपा हुआ क्लॉज। सीक्रेसी और concealment in the working out of a plan which is evil और इलीगल। ऐसी कोई भी कंडीशन जो uh, आपके लिए खतरनाक हो सकती है, दैट्स क्लेंड। और छिपी हुई कंडीशन, कोई भी ऐसी चीज जो छिपी हुई है और बहुत ही खराब है उसे क्लेंडेस्टीन कहा जाता है। क्लेंडेस्टीन रिलेशनशिप, बहुत से लोग अपनी जो कुछ रिलेशनशिप है वो लोगों के सामने कभी भी पब्लिसाइज नहीं करते क्योंकि वो क्लेंडेस्टीन पर रिलेशनशिप होती है। इट मींस कि वो रिलेशनशिप इविल है या इलीगल है, वो उसको दूसरों के सामने लाना नहीं चाहते। ओमनी, ओमनी का मतलब होता है ऑल। ओमनीवोरस, वोरस मींस खाने वाला, सब कुछ खाने वाला ओमनीवोरस। पोटेंट मतलब होता है शक्तिशाली। ओमनीपोटेंट मींस ऑल पावरफुल, सबसे ज्यादा शक्तिशाली। ओमनिशियंट यानी कि ऑल नोइंग, शिएंट मींस नॉलेज, जो सब जानता है। ओमनीप्रेजेंट्स, जो सब जगह प्रेजेंट है, सर्वत्र जो प्रेजेंट है। ओमनी बस, एक बहुत बड़ी बस जिसमें सभी लोगों को लाया जा सकता है, या ओमनी बस का मतलब होता है फॉर ऑल, सभी लोगों के लिए, दैट्स ओमनी बस। कार्निस, कार्निस का मतलब होता है मांस। कार्निस, कार्नेलियन, लाल रंग, फ्लैश के रंग जैसा, कार्नेल, कार्नेलियन, कार्नेलियन कलर मतलब होता है लाल फ्लैश जैसा कलर, जब खाल उतर जाता है जो लाल रंग आता है। कार्निवल, कार्निवल फ्लैश से बना, ब्लड, ब्लड सेंगवाइन से होता है, यानी कि मैरी मेकिंग फेस्टिवल को कार्निवल कहा जाता है, which is related to desires. Carnival एक ऐसा happy merry making festival. Carnal, शरीर की जो इच्छाएं होती हैं, शारीरिक इच्छाओं को बोला जाता है कार्नल, शारीरिक इच्छाएं कार्नल। कार्नेज, संहार, कार्नेज का मतलब होता है बहुत सारे लोगों को मार देना, दैट संहार को बोलते हैं कार्नेज। रीइंकार्नेशन, कार्न फ्लेश, रीइंकार्नेशन पुनः जीवित होना, रीइंकार्नेशन दैट इज पुनः जीवित होना, that is return to another body after death. Reincarnation पुनः जन्म लेना, पुनः मृत्यु के बाद पुनः लौटना, दैट इज रीइंकार्नेशन। इनर्विस, नर्व्स मतलब होता है, नर्व्स मतलब जो हमारे स्नायु तंत्र को नर्व्स बोला जाता है। इनर्वस, नर्वस से ले लीजिए, किसी को नर्वस कर देना, वीक कर देना, मेंटली जो है या मॉरली वीक कर देना। अगर आप हर समय किसी को ये कहते रहे तुम्हारे बस का ये नहीं है, तुम नहीं कर सकते। आपको पता है, मैंने एक चीज ये पढ़ी थी कि अफ्रीका का एक कबीला है, वहां पर जब लोगों को पे, अब पता नहीं है इसमें कितनी सच्चाई है कितना वो है, मगर एक आ, वैसे मुझे ये चीज मतलब कहानी पढ़कर अच्छी लगी थी कि एक कभी जो है अफ्रीका में कबीला है कि जब उनको पेड़ काटना होता है तो वो पेड़ को काटते नहीं है, बल्कि बहुत सारे लोग मिलकर पेड़ को बहुत सारी बददुआएं देते हैं, उल्टा सीधा बोलते हैं। कुछ दिनों में पेड़ सूख जाता है और उन्हें काटने की जरूरत नहीं पड़ती, वो गिर जाता है। तो वो तो पेड़ है। आप एक इंसान को बार बार कहते रहेंगे तुम्हारे बस की कुछ नहीं है, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता और तुम जो है किसी काम के ही नहीं हो, बस पड़े रहते हो। ये इनर्वेट करना होता है। बहुत मुश्किल होता है ऐसी परिस्थिति में खुद को उठाना, खुद को मेंटली जो है वो स्ट्रांग करना। इनर्वेट करने वाले लाखों मिलते हैं और मेंटली स्ट्रांग करने वाले एक या दो मिलते हैं। तो वो अपने ऊपर होता है, how you take it. बहुत वैसे मुश्किल तो है ही। तो इनर्वेट का मतलब होता है मेंटली वीक करना। एक इंसान को आप मानसिक रूप से तोड़ दीजिए, शारीरिक रूप से वो कितना भी मजबूत क्यों ना हो, लेकिन वो बिखर जाएगा। नेक्स्ट is कास्टिगेयर। कास्टिगेयर का मतलब होता है कास्टिगेट, किसी को बहुत बुरी तरीके से क्रिटिसाइज करने को कास्टिगेट करना कहते हैं। बहुत बुरी तरीके से किसी को क्रिटिसाइज करना। नेगेयर, नेगेयर का मतलब होता है मना करना, self abnegation, self sacrifice, self renunciation, खुद ही चीजों को त्याग देना। सेल्फ रेनंसिएशन, सेल्फ सेक्रीफाइस, त्याग कर देना, that is self abnegation. Negate मना करना। नेगेटिव नकारात्मक। कापुट, कापुट का मतलब होता है हेड। रिकैपिचुलेट का मतलब होता है जो भी कुछ पढ़ा फटाफट उसको रिवाइज कर लिया शॉर्ट में, दैट्स रिकैपिचुलेट। होता कहां है? यहां। कैपिटल, किसी भी देश का जो सिर होता है उसे कैपिटल कहा जाता है। डीकैपिटेट, सिर काट देना, सरविहीन, that is decapitate. Captain, caput, किसी भी आर्मी का, किसी भी टीम का जो हेड होता है, that is captain. Vegeteer, vegeteer का मतलब होता है जिंदा रहना मगर उसमें कोई भी जो है कोई ऐसी मूवमेंट ना होना। वेजिटेशन एक ऐसी स्थिति है, inactivity that is passive and monotonous comparable to the activity of जो है प्लांट लाइफ। देखिए वेजिटेटिव स्टेट कहते हैं, वेजिटेशन कहते हैं। वेजिटेटिव स्टेट का मतलब होता है एक इंसान है, जिंदा है, बढ़ रहा है, मगर उसके अंदर मूवमेंट नहीं हो रहा। तो जो एक ऐसी अवस्था होती है कि निष्क्रिय अवस्था को वेजिटेशन कहा जाता है। ग्रो करते हैं मगर मूव नहीं करते। सिमिलिस, सिमिलिस का मतलब होता है एक जैसा। सिमुलेट, सिमुलेट का मतलब होता है असल जैसी नकल, असल जैसी नकल को सिमुलेट कहते हैं। जैसे सिमुलेटेड पर्ल्स कहते हैं। तो सिमुलेटेड पर्ल्स का मतलब है वो पर्ल्स ऐसे होंगे, वो मोती ऐसे होंगे कि असली जैसे लगेंगे। अगर हम कहते हैं कि सिमुलेटेड सिमुलेटेड, uh, जो है ऑर्नामेंट्स, तो सिमुलेटेड ऑर्नामेंट्स के अंदर गोल्ड जैसे, बिल्कुल गोल्ड जैसी लगेंगे, ये नहीं कि सामने से देख के पता चल जाए नकली है। सिमुलेटेड ऑर्नामेंट, सिमुलेटेड डायमंड है तो वो इसका मतलब है बिल्कुल असली जैसा नकली। डिसिमिलर, एक जैसा ना होना। सिमिली एक फिगर ऑफ स्पीच होती है जिसमें दो डिसिमिलर थिंग्स के बीच में कंपैरिजन किया जाता है। इंटीमस, इंटीमस का मतलब होता है एक बहुत ही इंटीमेट करना, कि बहुत फेमिलियर, इनफॉर्मल, आपके जान पहचान का, कॉन्फिडेंट, जिससे आप अपनी बात शेयर कर सकते हैं, उसे कहा जाता है कॉन्फिडेंट। वैसी लेयर, वैसी लेयर का मतलब होता है कभी यहां कभी वहां, थाली के जो बैंगन होते हैं उस टाइप के, बी ऑन द फेंस। वैसिलेट, वैसिलेट का मतलब है इधर चला मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला। Be undecided about something, waver between conflicting positions और कोर्स ऑफ एक्शन। ये ना पता हो इसका भैया यहां जाएंगे, इसने कहा ये करेंगे तो यहां जाएंगे, इसने कहा ये करेंगे तो वहां जाएंगे, दैट इज वेसिलेयर, यानी कि डोलते रहना, ठीक है, एक निर्णय ना ले पाना। लेविस, लेविस का मतलब होता है हल्का। लेविटी, लेविटी का मतलब होता है हल्कापन, ओछापन जिसे कह सकते हैं। कुछ लोगों की बातचीत में सीरियसनेस कभी नहीं होती, वो हमेशा बहुत हल्की बात करते हैं, दैट इज नोन एज लेविटी। हल्कापन, ओछेपन को लेविटी कहा जाता है। लेविटेशन का मतलब होता है जब शरीर जो है बेसिकली स्पिरिचुअलिस्टिक, उसमें आप अपने ये पिक्चर्स वगैरह भी देखे होंगे जिसमें शरीर नीचे होता है और जो मतलब एक ध्यान के उस मुद्रा में या योग की मुद्रा में लोगों का शरीर जो है वो ऊपर उठ जाता है, तो उसे लेविटेशन कहते हैं। बॉडी का स्पिरिचुअलिस्टिक मीन से ऊपर उठ जाना, दैट्स लेविटेशन। एलिवेट का मतलब होता है शांत करना। एलिवेट, पैलिएट करना, शांत करने को एलिवेट करना कहते हैं, शांत करने को पैलिएट करना, रिलीव करना, अस्वाज करना, यानी कि शांत करने को कहा जाता है एलिवेट। माइजर, ये तो सबको ही पता है, बहुत ही ज्यादा कंजूस को, मिजरे, बहुत ही पत-, बे-, बेहद जो है दुर्दशा जिसकी हो उसे माइजर ही कहेंगे। माइजर जो पैसा इकट्ठा करता है, केवल न, एक कंजूस व्यक्ति को माइजर। मिजरी, बेहद परेशानी की अवस्था, परेशानी को बोला जाता है misery. And now the next word is commiserate, to feel और एक्सप्रेस सिंपैथी और कंपैशन, कि किसी के प्रति सिंपैथी, सहानुभूति को एक्सप्रेस करना, दैट इज कमिसरेट। किसी के प्रति सहानुभूतिपूर्ण रवैया रखना, दैट्स कमिसरेट। That's all for today. फिर से दोबारा से यही कहना चाहूंगी कि प्लीज पढ़ने पे ध्यान दीजिए। अगर नहीं पढ़ने पे ध्यान दे रहे हैं, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, हाथ से निकल जाएगी, तो ऐसा मत करिए और पढ़ते रहिए। That's all for today and मिलते हैं कल। Bye bye.